तो फ्रेंड, जैसे मेरा photopea का पिछला video में मैंने बोला था कि आप लोग इस photopea का डिटेल वीडियो चाहिए तो आप उस पर कमेंट कीजिए। तो मेरा बहुत सारा फ्रेंड उसमें कमेंट किया कि उन लोगों को डिटेल वीडियो चाहिए, वो भी फ़ोन से। तो फ्रेंड इसलिए मैंने डिटेल वीडियो लेके आया। हालांकि ये वीडियो बड़ा हो सकता है तो आप लोग पेशेंस रखिए एंड पूरा वीडियो देखिए, जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। सो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है नजमुल खान, आप सब लोगों को हमारे चैनल crush of curiosity में स्वागत है। तो फ्रेंड आप लोगों को photopea के बारे में बेसिक चीज़ नहीं पता, तो फ्रेंड photopea के ऊपर मैंने और एक वीडियो बनाया था। आप लोग ये वीडियो देखने के बाद मैंने आई बटन पे या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने वो वीडियो का लिंक दे दिया, जाके वो वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। तो फ्रेंड मैं photopea ओपन कर लिया। तो उसके बाद फ्रेंड मैं न्यू प्रोजेक्ट में चला जाता हूँ। जाने के बाद फ्रेंड यहाँ पे जैसे मैंने सिलेक्ट करने का ऑप्शन है तो मैंने स्क्रीन सिलेक्ट कर लिया, यहाँ पे ये वाला स्क्रीन सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग अपने हिसाब से पिक्सेल, परसेंटेज, मिलीमीटर, इंच में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो तो हम लोग ऑनलाइन काम करेंगे तो पिक्सल ही सबसे बढ़िया होता है ऑनलाइन के लिए। बैकग्राउंड भी आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है। मैं तो व्हाइट रख देता हूँ, क्रिएट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड photopea के चार पार्ट होता है। ये जो मिडिल का पोर्शन है इसको वर्क स्पेस बोलता है या वर्क एरिया बोलता है। जो लेफ्ट साइड में है इसको टूल बार कहते हैं। जो अपर साइड में है इसको मेनू बार कहते हैं। एंड मेनू बार के नीचे में जो लाइन है ये टूल का डिटेल्स होता है, मतलब टूल, जिस टूल को हम सिलेक्ट करेंगे उस टूल का प्रॉपर्टी पूरा आ जाएगा इसमें, ठीक है। तो टूल प्रॉपर्टी बार भी इसको कह सकते हैं। एंड जो राइट साइड में है इसको हम साइड बार कहते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड इस वीडियो में तीन प्रोजेक्ट के ऊपर काम करूंगा। एक मैंने एक पिक्चर का बैकग्राउंड चेंज करके दिखाऊंगा आप लोगों को, एक पिक्चर को उसको बैकग्राउंड में लगा के दिखाऊंगा, एंड एक लेटर टाइपिंग करके उस पर क्या क्या स्टाइल किया जाता है वो हम आप लोगों को दिखा देंगे, ठीक है। ये तीन प्रोजेक्ट के ऊपर मैं काम करके आपको दिखा दूंगा। तो फ्रेंड पहले मैं एक पिक्चर ले लेता हूँ, यहाँ से ओपन करके फाइल में जाने के बाद एक पिक्चर यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मेरा पहला पिक्चर आ गया। उसके बाद और एक पिक्चर ले लेता हूँ जिसका मैं मैं बैकग्राउंड चेंज करूँगा, ठीक है। वो भी पिक्चर मैं ले लेता हूँ, यहाँ से ये पिक्चर ले लेता हूँ। तो ये वाला पिक्चर मेरा आ गया, इसका बैकग्राउंड मैंने चेंज करूँगा। ये पहला पिक्चर हो गया, ये सेकंड पिक्चर है। तो इसी पिक्चर में ये वाला पिक्चर मैं बिठाऊंगा, ठीक है। तो पहले ये पिक्चर को मैं एडिट कर लेता हूँ। तो फ्रेंड इसको एडिट करने के लिए फ्रेंड यहाँ पे पहले लेयर देख लीजिए, ये मेरा एक लेयर है, ठीक है। इसको हम डुप्लीकेट लेयर बना लेता हूँ उसका। यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे डुप्लीकेट लेयर बना लिया, ठीक है। अब इस लेयर के ऊपर काम होगा, लेयर बंद कर देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पर जो सिलेक्शन का टूल है इसके ऊपर एक मैजिक कट करके ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। तो फ्रेंड यहाँ पे मेरा आ गया। यहाँ पे फ्रेंड ऊपर में देखिए तीन कलर है, ग्रीन है, रेड है एंड ग्रे है। तो फ्रेंड ग्रीन कलर जिसके ऊपर हम रखेंगे वो चीज़ रखेंगे, जिसको इसके ऊपर रेड कलर प्रिंट करेंगे वो चीज़ मतलब पिक्चर से हट जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए फ्रेंड हमको रेड कलर चूज़ करना है क्योंकि ये वाला पोर्शन मेरा रह गया पिक्चर में, तो इसको हटाना है। इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं।
मेरा जूम हो गया। अब इसको, इस पोर्शन को हमको हटाना है तो क्या करना है, यहाँ से लेके इसको थोड़ा सा इसका साइज कम कर देता हूँ, ब्रश का साइज, ब्रश का साइज 25% रख देता हूँ। ओके, एंड जो हार्डनेस है इसको थोड़ा कम कर देता हूँ, इसको 90% कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड इसको हम सिलेक्ट कर लेता हूँ इस पोर्शन को। ओके, अब ये वाला माथे वाला जो पोर्शन है वो कट के डिलीट होके वो ट्रांसपेरेंट हो जाएगा, बैकग्राउंड हट जाएगा वहाँ से, ठीक है। बैकग्राउंड हट गया। अब ये वाला पोर्शन यहाँ से हटाना है, इसके लिए फ्रेंड फिर कलर दे दिया। अब मेरा ये वाला पोर्शन भी हट गया, ठीक है। तब साइड से ये वाला पोर्शन हमको हटाना है तो थोड़ा सा इसका हार्डनेस और कम कर देता हूँ, 50% कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद यहाँ से ये वाला पोर्शन हमको हटाना है तो यहाँ से क्लिक करके ये वाला पोर्शन भी हट जाएगा, ठीक है, हट गया। अब ये यहाँ पे जो पोर्शन है, ये फ्रेंड हार्डनेस ज़्यादा रखने से क्या होता है, कभी-कभी आपका जो अंदर वाला पोर्शन वो भी ले लेता है, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा हार्डनेस कम करके कीजिए। जो जितना नज़दीक आपको हटाना है ना उतना हार्डनेस कम करके कीजिए, जिससे आपका ही फ़ायदा होगा। तो ये वाला पोर्शन भी हम हटाना है तो फ्रेंड ये वाला पोर्शन हट गया, ठीक है। हमको माथे पे थोड़ा सा रह गया तो इसको हटाना है, तो क्या करना है, इसको ऐसे करके लेके आप इसको ऐसे कर दीजिए, वो हट जाएगा वहाँ से, ठीक है, हट गया। ये थोड़ा थोड़ा है यहाँ पे तो इसको हटाएंगे अभी नहीं, इसको और थोड़ा जूम कर लेता हूँ। जूम करने के बाद ओके, तो यहाँ पे ये पोर्शन हटाना है हमको, तो इसको रेड यहाँ से स्टार्ट कर लेते हैं, इसको थोड़ा और कम कर लेते हैं, जो साइज है इसको 10% कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ से लेने के बाद इसको हम अब देखते हुए हट जाएगा पूरा। देखिए फ्रेंड ये वाला पोर्शन पूरा हट गया, यहाँ पे हल्का सा रह गया तो इसको हम रेड कर देता हूँ नील वाला पोर्शन को, ठीक है। लेकिन फ्रेंड यहाँ पे हल्का सा ये अंदर वाला भी चला गया यहाँ से, तो इसके लिए फ्रेंड इसको हम जो ग्रे ग्रीन है इसको ले लेते हैं, यहाँ से हल्का सा पेंट कर देते हैं ग्रीन वाला पोर्शन, यहाँ से हल्का सा दे देता हूँ तो फिर आ जाएगा यहाँ पे, तो आ गया, ठीक है। तो इसको हम जूम आउट कर देता हूँ, करके देख लेता हूँ, ठीक है फ्रेंड ये आ गया। इसको हम ओके कर देते हैं अभी, तो ओके हो गया। इसके बाद फ्रेंड इसको हम और थोड़ा सा हटा सकते हैं। इसको कैसे हटाएंगे, ये जो इरेज वाला पोर्शन है, इरेज वाला जो टूल है इसको ले लेते हैं। लेने के बाद इसको थोड़ा सा इरेज कर देता हूँ फ्रेंड, इसको थोड़ा बढ़ा लेते हैं साइज, इसका साइज थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, ओके। अब इसको हम हटा देते हैं, पूरा डिलीट कर देते हैं। यहाँ से ये वाला पोर्शन भी हटा देता हूँ।
ओके फ्रेंड, ये मेरा बैकग्राउंड पूरा चेंज हो गया, आप देख सकते हैं ये पूरा ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड हो गया, ठीक है। तो ऐसे करके फ्रेंड आप अपना बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं। ये आपका ग्रीन मतलब बैकग्राउंड सेम कलर रहेगा, एक कलर रहेगा तो और भी जल्दी वो हट जाएगा। आप एक बार मैजिक टूल करेंगे तो मतलब तुरंत से फटक से सब हट जाएगा। तो फ्रेंड बैकग्राउंड चेंज करने के लिए फ्रेंड यहाँ पे बहुत सारा टूल है, जैसे क्विक सिलेक्शन टूल है, यहाँ पे आपको क्विक सिलेक्शन टूल मिल जाएगा, इससे भी आप बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो बस सिलेक्ट आपका रिफाइन एज है, क्विक सिलेक्शन टूल करने के बाद आप रिफाइन एज करेंगे तो ये जो एज पोर्शन है आप रिफाइन कर पाएंगे, ठीक है। ऐसे करके आप बहुत आसानी से बैकग्राउंड चेंज कर पाएंगे, ठीक है। जैसे बैकग्राउंड रहेगा सेम एक कलर का बैकग्राउंड रहेगा, तब आप quick selection tool and refine edge को यूज करके हटा सकते हैं, जल्दी हट जाएगा। एंड जब बैकग्राउंड अच्छे मल्टी कलर या कुछ ऑब्जेक्ट रहेगा बैकग्राउंड में, तब आप हटाने के लिए आप मैजिक कट टूल यूज कीजिए। एंड जैसे दिखा ऐसे करेंगे तो फ्रेंड जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद फ्रेंड इसको हमको जो पिक्चर है इस पिक्चर में लेके जाना है। तो इसके लिए फ्रेंड क्या करना है, सिंपल सा ये वाला जो पोर्शन है तो इसको फ्रेंड पहले ये कर लेते, ट्रांसपेरेंट कर लेते हैं। ओके, ट्रांसपेरेंट हो गया। तो अब इसको हम लेके जाना है इस पेज, इस पिक्चर में। ये पिक्चर आ गया। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे हम जस्ट इसको ड्रॉप कर देंगे, ठीक है, छोटा कर देते हैं। ओके, ठीक है। तो फ्रेंड ये पिक्चर इसमें बैठ गया। अब ये जो बैकग्राउंड है इसको इसके साथ एडजस्ट करना है। आप इसको कलर एडजस्ट भी कर पाए, कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इमेज में जाके एंड यहाँ पे एडजस्टमेंट है, एडजस्टमेंट के ऊपर यहाँ पे इतना सारा ऑप्शन है। आप ब्राइटनेस कंट्रास्ट भी कम मतलब कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। इसको अब यहाँ पे रख के जीरो जीरो इसको हल्का सा हम ब्राइटनेस कम कर देते हैं। जो, जो पिक्चर आपका सिलेक्टेड रहेगा उसी का ब्राइटनेस कम होगा, ठीक है। आपका बैकग्राउंड का कुछ नहीं होगा। आपको बैकग्राउंड चेंज करने के लिए बैकग्राउंड को फिर लेयर में जाके सिलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा हल्का कम कर देता हूँ, ठीक है फ्रेंड। अभी एडजस्ट हो गया, ठीक है। इसको हम ओके कर देता हूँ, यहाँ पे ओके कर देते हैं। तो आपको लेयर चेंज करके, जैसे ये वाला लेयर मेरा सिलेक्टेड था, अब बैकग्राउंड को हमको काम करना है बैकग्राउंड के ऊपर, तो बैकग्राउंड लेयर मैंने सिलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे चला जाते हैं, लेयर ऑफ कर दिया। तो फ्रेंड अभी बैकग्राउंड लेयर मेरा सिलेक्टेड है, इसको क्या करना है, थोड़ा सा हल्का सा हम ब्लार कर देते हैं, जिससे देखने में अच्छा लगेगा, ठीक है। तो इसके लिए फ्रेंड यहाँ पे फिर से हमको फिल्टर में जाना है एंड जाने के बाद यहाँ पे ब्लर ऑप्शन है। ब्लर में जाने के बाद यहाँ पे गॉसियन ब्लर है, इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे जो मेरा बैकग्राउंड था वो ब्लर हो गया। अब आप यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं कितना ब्लर आपको रखना है। हम थोड़ा सा एडजस्ट कर लेते हैं अपना पिक्चर के हिसाब से, ठीक है। अब इसके बाद इसको ओके कर देते हैं। तो फ्रेंड ये मेरा जो पिक्चर है कंप्लीट हो गया। आप देख सकते हैं आप मेरा दो पिक्चर है, एक बैकग्राउंड पे एक सामने वाला। आपको एकदम लगेगा जैसे डीएसएलआर से आप पिक्चर लिया है, बाहर से कहीं से पिक्चर उठा के यहाँ पे बैठाया है, वो आप समझ ही नहीं पाएंगे। अब इसको जूम करके भी देख सकते हैं, ये देखिए, पूरा डीएसएलआर से लिया हुआ पिक्चर हो गया फ्रेंड, ठीक है। तो फ्रेंड ये मेरा एक प्रोजेक्ट हो गया। उसके बाद फ्रेंड और एक प्रोजेक्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट में जाते हैं एंड जाने के बाद फ्रेंड यहाँ पे कुछ लेटर लिख लेते हैं यहाँ पे, जिसके लेटर के ऊपर काम करना है। तो फ्रेंड एक चीज़ हम बोल देते हैं, जो चीज़ मैंने लेटर के ऊपर करूँगा या पिक्चर के ऊपर करूँगा, सब काम फ्रेंड आप किसी भी लेयर पे कर सकते हैं, ठीक है। जो मैं एक लेयर पे कर रहा हूँ, पिक्चर के ऊपर कर रहा हूँ, मतलब वो लेयर आप लेटर लेटर पे भी कर सकते हैं, कहीं पे भी कुछ भी लेयर पे आप वो काम कर सकते हैं। तो फ्रेंड न्यू पेज मेरा आ गया। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे कुछ लिख लेते हैं। इसके बाद लेटर में जाते हैं एंड यहाँ पे कुछ टाइपिंग कर लेते हैं, जैसे ठीक है फ्रेंड मैं अपना नाम लिख लिया, crush of curiosity लिख लिया। उसके बाद इसको थोड़ा सा बड़ा करना है, जो पिक्सल है इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। तो फ्रेंड इसको सिलेक्ट करके थोड़ा सा मैंने बड़ा कर लिया, ठीक है, इतना बड़ा, ठीक है, ओके, थोड़ा सा बड़ा कर लिया इसको। इसके बाद फ्रेंड इसको कलर भी चेंज कर लेंगे। यहाँ पे फ्रेंड यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, जैसे यहाँ पे जाने के बाद इसे कलर चेंज कर पाएंगे। इसको हम रेड कर लेंगे तो रेड कलर हो जाएगा। ये जो बैकग्राउंड है फ्रेंड, पहले फ्रेंड ये बैकग्राउंड का कलर मैं चेंज कर लेता हूँ। तो यहाँ पे लेयर बनाना पड़ेगा, टेक्स्ट लेयर को बैकग्राउंड में जाना है, बैकग्राउंड लॉक इसको अनलॉक करना है, ठीक है। मेरा बैकग्राउंड सिलेक्टेड हो गया। उसके बाद फ्रेंड इसके ऊपर मैं कलर कर देता हूँ, रेड कलर कर देता हूँ। तो मेरा बैकग्राउंड पूरा रेड हो गया, <clears throat> ठीक है, सॉलिड कलर हो गया मेरा बैकग्राउंड। उसके बाद फ्रेंड ये जो जो मेरा लेटर ब्लैक कलर है, इसको हमको कलर चेंज करना है। फिर हम लेटर पे आ जाता हूँ, आने के बाद इसका कलर चेंज करेंगे तो ब्लैक है, इसको हम वाइट कर लेते हैं, ठीक है, ओके कर देता हूँ। तो फ्रेंड मेरा ये जो crush of curiosity है वाइट कलर का हो गया। इसके बाद फ्रेंड एक crush of curiosity के ऊपर थोड़ा सा काम करेंगे, जैसे लेयर पे जाना है, इसके ऊपर दो बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड ये डायलॉग बॉक्स खुल गया। इसके बाद फ्रेंड यहाँ पे हम लोग बहुत कुछ कर सकते हैं लेटर के ऊपर। इसको थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं। ये फ्रेंड कंप्यूटर होता तो बहुत अच्छा होता, फ़ोन में थोड़ा सा स्पेस <laughs> कम रहता है तो यहाँ पे काम करने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। आप बिग प्रोजेक्ट का काम फ़ोन से करना बहुत मुश्किल होता है, छोटा मोटा आप एडिट कर सकते हैं लेकिन ज़्यादा काम नहीं कर पाएंगे इसमें, ठीक है। ठीक है, अब ठीक होगा। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे लेयर पे जाता हूँ और जो crush of curiosity लेटर है उसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद फ्रेंड ये वाला जो Layer Style है खुल गया। यहाँ पे फ्रेंड बहुत सारा ऑप्शन है, ड्रॉप शैडो है, आपका गार्डियंस ओवर लेयर है, कलर लेयर है, बहुत सारा ऑप्शन है, ठीक है। आप अपने हिसाब से करना है। पहले हम इसको लेयर को ऑफ करते हैं, इसको पहले हम जो शैडो है ना, ड्रॉप शैडो, इसको कर लेते हैं। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड यहाँ पर शैडोनेस आ गया, ठीक है। इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे ड्रॉप शैडो के ऊपर तो फ्रेंड यहाँ पे इसका जो सेटिंग है ये वाला पोर्शन आ गया। अब इसका साइज एंड जो शैडो का साइज उसको बढ़ाना घटाना ये कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद इसका जो स्प्रेड है वो बढ़ेगा घटेगा, ठीक है। डिस्टेंस आप इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपना जितना अच्छा लगेगा उसी के हिसाब से इसको करना है, ठीक है। इसको हम ओके कर देते हैं, यहाँ पे ओके का ऑप्शन है।
उसके बाद फिर यहाँ पे जाएंगे, फिर इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो फ्रेंड आ गया ड्रॉप शेडो का ऑप्शन मेरा सिलेक्टेड है। इसके बाद स्ट्रोक बना लेते हैं इसके ऊपर। स्ट्रोक पे क्लिक करेंगे तो फ्रेंड ये देख लीजिए साइड में एक तो रेखा आ गया, ये हमको लग रहा है रेड है इसलिए रेड कलर आ गया। तो इसके ऊपर क्लिक डबल क्लिक करेंगे तो देखिए फ्रेंड रेड था इसलिए रेड आ गया। इसको आप चेंज कर पाएंगे, ब्लैक कर सकते हैं। अब इसको ब्लैक करके ओके कर देंगे तो ये साइड में ब्लैक आ गया, स्ट्रोक ब्लैक आ गया, ठीक है। जो ऑपोसिटी है इसको आप बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं, ठीक है। मैंने ऑपोसिटी को हाई करके रखा, हाई करने से थोड़ा देखने में स्टाइलिश अट्रैक्टिव लगता है, ठीक है। एंड इसका जो साइज इसको आप बढ़ा सकते हैं, देखिए बढ़ाएंगे तो ऐसे बढ़ेगा, ठीक है। इसको जैसे तीन था तीन ही करके रख देते हैं। तो फ्रेंड और एक स्ट्रोक हम बना सकते हैं, यहाँ पे प्लस में क्लिक करेंगे तो फ्रेंड और एक स्ट्रोक आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है। ये भी आपका ब्लैक ही है, तो इसको चेंज करेंगे थोड़ा सा, क्योंकि हमको ये जो लेटर है ना, जो लिखा मैंने, उसको स्टाइलिश बनाना है। ये दोनों ही आउटसाइड में है, ये जो आउटसाइड है इसको आप इनसाइड कर देंगे। जो रेड है ना वो इनसाइड से आ रहा है, इसका साइज हम कम कर सकते हैं, ठीक है, एक कर दिया। तो फ्रेंड ये रेड कलर आपका इनसाइड से आ रहा है, और जो ब्लैक कलर मैंने लिया था इसको ओके कर देते हैं, वो आपका आउटसाइड में है, ठीक है। आप, आप ऐसे आउटसाइड इनसाइड कर सकते हैं। तो अब जो कार यहाँ पे जो कलर है ना इसको आप ग्रेडियंट कर सकते हैं, ये देखिए इसको ऑपोजिटी बढ़ाना कमाना कर पाएंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, कलर ओवर करेंगे तो आपका जो, जो आपने वर्ड लिखा उसका कलर चेंज हो जाएगा। उसके बाद फिर उस कलर भी चेंज कर पाएंगे। इसके ऊपर आपको दो बार क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आके आप कलर चेंज कर पाएंगे, जो अंदर का कलर था उसको चेंज कर पाएंगे। आप उसको ब्लैक कर देंगे तो ब्लैक हो जाएगा, ये देख लीजिए ब्लैक हो गया, ठीक है। तो आप नहीं चाहते तो फिर इसको जाके यहाँ पे इसको ऑफ कर देंगे तो ये ऑफ हो जाएगा, ठीक है। जैसे व्हाइट जो हम कलर लिया था वो हो गया। अब ग्रेडियंट भी नहीं रखना चाहते हो तो इसको ऊपर ऑफ करेंगे तो वो भी पूरा एकदम व्हाइट कलर का हो गया। अब इसके ऊपर पैटर्न भी लेके आप आएंगे, जैसे पैटर्न के ऊपर क्लिक करेंगे तो पैटर्न हो गया। जो वर्ड के ऊपर मैं कर रहा हूँ ना वही सेम आप बैकग्राउंड के ऊपर भी कर पाएंगे। जो चीज़ मैं कर रहा हूँ यहाँ पे, आप Photoshop या photopea कहीं पे भी काम करें, आप सेम चीज़ सब लेयर पे कर पाएंगे। वो आपका वर्ड हो, ऑब्जेक्ट हो, कोई बैकग्राउंड हो, सॉलिड कलर है, कहीं पे भी कर पाएंगे, ठीक है। तो इसको भी ऑफ कर देते हैं। तो यहाँ पे और एक ऑप्शन है बीवेल एंड एम्बोज है, तो इसके ऊपर फ्रेंड क्लिक करेंगे तो ये थोड़ा सा और भी आपका मतलब एकदम थ्री डी टाइप का लगेगा, आप देख सकते हैं। इसको भी बढ़ाना घटाना सब कर पाएंगे, ठीक है। इसको हम ओके कर देते हैं, अब ओके कर लिया। तो ये वाला ले, लेटर को हम लेके इस पिक्चर में ड्रॉप करेंगे, यहाँ पे इसको ड्रॉप कर दिया, ठीक है। इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं, ओके। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं मैंने जो तीनों प्रोजेक्ट किया तो एक जगह लेके आ गया। अब इसका बैकग्राउंड भी हम चेंज कर सकते हैं, जो लेटर है ना इसके बैकग्राउंड को भी हम रेड कर सकते हैं, तो आपको करके दिखा देते हैं। यहाँ से रेक्टेंगुलर टूल ले लेते हैं, ये वाला रेक्टेंगुलर टूल ले लेते हैं, यहाँ से इसको बैकग्राउंड को रेड कर देते हैं, ओके। इसका बैकग्राउंड रेड हो गया। ओके फ्रेंड, यहाँ से आप, अ, जो लेयर है ना इसको अप डाउन कर पाएंगे। जैसे रेड है, इस रेड को हम लेटर के ऊपर लेके आ जाएंगे तो लेटर और दिखाई नहीं देगा, ये देखिए लेटर दब गया, ठीक है।
तो ऐसे करके आप इसको अप डाउन करके आप ऐसे अप डाउन कर पाएंगे, ठीक है। इसको आप जूम करके देख पाएंगे। तो फ्रेंड मेरा प्रोजेक्ट रेडी हो गया, आप देख सकते हैं। इसको अब सेव कर लेते हैं। यहाँ पे एक्सपोर्ट में जाएंगे, एक्सपोर्ट में जाके जाने के बाद यहाँ पे जेपीजी में इसको सेव कर लेंगे। इसको हंड्रेड परसेंट कर देते हैं, पिक्चर क्वालिटी पर और भी अच्छा रहेगा हंड्रेड परसेंट करने से। इसको सेव कर लेते हैं। तो मैंने आपको बताया था ये सेव नहीं होता, डाउनलोड होता है, पिछला वीडियो में मैंने आपको बोल दिया था। तो फ्रेंड ऐसे करके आप अपना प्रोजेक्ट बना पाएंगे, ठीक है। थोड़ा सा ज़्यादा लेंदी हो गया और जो मैंने इसको बोल बोल के आपको दिखा दिखा के कर रहा था इसलिए थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा, नहीं तो आप इसको बहुत जल्दी कर पाएंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगता इसको करने में, ठीक है। ऐसे करके आप अपना वेरियस प्रोजेक्ट कर पाएंगे। एंड फ्रेंड और एक बात, ये बेसिकली आप फ़ोन में करेंगे तो थोड़ा यहाँ पे प्रॉब्लम होता है। कुछ भी आप photo editing software में काम करेंगे फ़ोन में तो प्रॉब्लम होता है। बेसिकली आपको कंप्यूटर में करने में सुविधा होता है क्योंकि वहाँ पे वर्क स्पेस बहुत बड़ा होता है एंड वहाँ पे टूल भी अच्छा से यूज़ होता है। तो फ्रेंड ये आप फ़ोन में करने के लिए आपको एक चीज़ करना पड़ेगा। तो फ्रेंड एक आप माउस ले लीजिए, ओटीजी ले लीजिए, जिसके चलते आप अपना फ़ोन में अपना माउस कनेक्ट करके करेंगे तो जल्दी होगा, ठीक है। या हाथ से करने से थोड़ा सा टाइम लगता है, इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि एक माउस से करिए फ़ोन में, क्योंकि अभी सब फ़ोन में आपका माउस सपोर्टेड हो गया, तो आप माउस से आसानी से आपका फ़ोन में कर पाएंगे, ठीक है। ओके, तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। कुछ भी photopea रिलेटेड क्वेश्चन हो तो फ्रेंड नीचे कमेंट पे लिखिए एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। So see you next video, तब तक के लिए बाय बाय।